मध्य प्रदेश के खंडवा जिले का एक आदिवासी युवक भटक कर पाकिस्तान जा पहुंचा और उस पर पाकिस्तान ने भारतीय जासूस होने का आरोप लगाया है। खंडवा जिले के ग्राम इंधावाड़ी में रहने वाला राजू पंद्रह साल से मानसिक विक्षिप्त है और घर से तीन महीने से लापता है। मध्य प्रदेश सरकार ने कहा है कि देश के विदेश मंत्रालय से बातचीत करके राजू को पाकिस्तान से वापस लाने के प्रयास किए जाएंगे। देखिए हमारी एक खास रिपोर्ट। पाकिस्तानी पुलिस के साथ सांवले रंग का यह युवक राजू पिता लक्ष्मण भील है, जो कि खंडवा जिले के पुनासा ब्लॉक में इंधावड़ी गांव का रहने वाला है। पाकिस्तानी सेना ने इस युवक को गिरफ्तार करने के बाद फोटो जारी किया है और उस पर भारतीय जासूस होने का आरोप लगाया है। खुफिया पुलिस जब राजू के परिजनों को ढूंढते हुए खंडवा जिले के इंधावड़ी गांव पहुंची तो परिजनों ने इसे पहचान लिया। राजू को परिजनों ने मानसिक विक्षिप्त बताया है और उसे पिछले तीन महीने से लापता होने की बात कही है। परिजनों का आरोप है कि जो युवक खाना और कपड़े पहनना तक नहीं जानता हो वह जासूसी कैसे कर सकता है। राजू की मां के आंसू थमने का नाम नहीं ले रहे हैं। बसंता बाई सरकार से गुहार लगा रही है कि उसके बेटे को जल्द से जल्द वापस लाया जाए। ग्राम के सरपंच भी बताते हैं कि राजू इधर का ही रहने वाला है और पाकिस्तान सरकार द्वारा लगाए जा रहे सारे आरोप बेबुनियाद और झूठे हैं।
साहब ये जासूसी क्या करेगा? दो रोटी नहीं कमा के खा सका, वो जासूसी क्या करेगा? जासूसी करने वाला हालत में कैसा रहता है, वो कैसा है राजू? दो रोटी नहीं कमा के खा सकता, वो जासूसी क्या करेगा? उसकी हालत को देख के भी तो सरकार को कोई रहम आना चाहिए। पागल है वो।
अच्छा ये बताइए कि कब से वो यहाँ से लापता है और किस
दो तीन महीने से वो लापता है।
हम्म,
वैसा तो घर भी रहता था, कहीं बाहर भी रहता था, महीने दो महीने में आठ पंद्रह रोज में चला आता था, पर दो तीन महीने से नहीं आया।
कैसे पहुँच गया होगा पाकिस्तान?
अब ये पता नहीं कि कैसा पहुंचा है, ये पता नहीं है अपने को। तो कल हमको पता मिला, जब हमने सोचा कि ये बताया गया फोटो में, तो हमने जान पहचान लिया कि हमारा ही लड़का है ये।
अच्छा अब आप क्या मांग करना चाहते हैं पाकिस्तान पाकिस्तान से बातचीत
हम यही मांग करना चाहते हैं कि हमारा लड़का जैसा भी गया वो सुरक्षित हमारे स्थान पे पहुंचा दिया जाए।
किससे मांग करते हैं?
प्रधानमंत्री जी से हम निवेदन करते हैं कि हमारा बच्चा जैसा भी गया है वैसा हमको दिया जाए, हमारी झोली में डाल दो साहब। पागल है वो तो कमा के नहीं खा सकता, वो जासूसी क्या करेगा।
ये क्या है पूरा मामला ये राजू?
मैं इस ग्राम का पूर्व सरपंच हूँ, सूरजपाल सिंह दरबार। राजू पिता लक्ष्मण को पाकिस्तान पुलिस ने पकड़ा है और पाकिस्तान पुलिस ये दावा कर रही है कि भारत सरकार ने उसे जासूसी के लिए भेजा है, लेकिन ये सरासर गलत है। वह मानसिक रूप से पागल है, विक्षिप्त है और हमारे ग्राम इंधावड़ी का रहने वाला था, मूल निवासी इंधावड़ी के ही हैं और उनके पिता के पास तीन एकड़ ज़मीन है। उसकी माँ का नाम बसंता बाई है और पिता का नाम लक्ष्मण है।
और हम भारत सरकार से भी आग्रह करेंगे कि माननीय प्रधानमंत्री मोदी जी से भी और क्षेत्रीय सांसद नंद कुमार सिंह जी चौहान साहब से भी निवेदन करेंगे कि ये जासूसी करने नहीं गया था, किसी वजह से चला गया था, पागल अवस्था में था और भारत सरकार उसे तुरंत वापस लाने के लिए कोशिश करे, प्रयास करे। ये हम क्षेत्रीय सांसद नंद कुमार सिंह जी चौहान से भी अपील करेंगे ग्रामवासी।
उधर मध्य प्रदेश सरकार ने इस बात को गंभीरता से लिया है। प्रदेश सरकार की कैबिनेट मंत्री विजय लक्ष्मी साधु खंडवा पहुंची तो उन्होंने मीडिया से चर्चा करते हुए बताया कि यह निमाड़ का ही बेटा है और वह निर्दोष है, उसको लाने के लिए बात करेंगे। मुख्यमंत्री कमलनाथ देश के विदेश मंत्रालय से चर्चा कर राजू की वापसी के पूरे प्रयास करेंगे।
कि उसको लेकर पाकिस्तान ने कहा है कि वो यहाँ पर जासूसी करते पाया गया है, लेकिन उनके परिवार वालों से मिल के आ रहे हैं। उनका ये कहना है कि वो पंद्रह साल से विक्षिप्त है और वो यहाँ पर किसी तरह से एक दो महीने पहले गायब हुआ था, लेकिन आज उनको पता चला है कि उनका बेटा है। वो भी मांग कर रहे हैं कि उनके बेटे को सरकार वापस लेकर आए। किस तरह की एक मध्य प्रदेश सरकार इसमें आगे भूमिका निभाने जाएगी?
आप मेरे संज्ञान में ये चीज़ लाए हो। माननीय मुख्यमंत्री से निवेदन करेंगे कि मध्य प्रदेश सरकार के माध्यम से भारत की सरकार, हमारी जो भारत की सरकार है उसके विदेश मंत्रालय और इनसे बात करें ताकि हमारे निमाड़ की जो बच्चा वहाँ गया है तो सही सलामत वापस आ जाए, इसके लिए मैं प्रयास करूँगी।
Thank you.
आदिवासी भील समाज में जन्मा राजू मानसिक विक्षिप्त है, उसे न देश की सीमाओं का ज्ञान है और न ही कानून कायदे का। पाकिस्तान के आरोपों की बेड़ियों में जकड़े राजू की वापसी कैसे होगी, यह भविष्य के गर्त में है।